नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मोहित है और आप सभी का मेरे YouTube channel Tech Support में स्वागत है। दोस्तों, आज हम Installation of Datacenter की सीरीज में एक how to install file server और उसे कैसे मैप करें विद our domain users जो भी हमारे नेटवर्क में हैं उसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों कि जैसा कि आपने मेरे पिछले वीडियो में देखा था कि हमने तीन यूजर्स क्रिएट किए थे, मींस कि एक ऑर्गेनाइजेशन में तीन यूजर ज्वाइन हुए हैं, एक सेल्स में, एक फाइनेंस में और एक आईटी में। तो दोस्तों हम उन यूजर्स को कैसे एक्सेस दे सकते हैं? हमारे सिनेरियो ऐसा रखा है कि एक सिनेरियो लिया है कि तीन यूजर्स ज्वाइन किए, उनको एक एक उनका पर्सनल फोल्डर होना चाहिए और एक कॉमन फोल्डर होना चाहिए, बट आईटी, आईटी को पर्सनल है ना, उसको सारे फोल्डर्स पे एक्सेस होना चाहिए क्योंकि वो एडमिनिस्ट्रेटर है। सो, हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप सर्वर कंसोल पे आ जाइए। सर्वर कंसोल पे जैसे मेरे को तो बाय डिफॉल्ट सर्वर पेज पे file and print file and storage services के बारे में बता रहा है, यहाँ पे देखिए, और यहाँ सारी ऑप्शन दिखा रहा है। अगर आपका ये ऑप्शंस नहीं आ रहा तो आप मैनेज पे जाके ऐड रोल्स एंड फीचर्स, यहाँ नेक्स्ट, नेक्स्ट और नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे ये वाला ऑप्शन आएगा फाइल एंड स्टोरेज सर्विसेज। यहाँ पे इसे एक्सपेंड करें तो File Server पे क्लिक कर देना और वही चाहिए, तो नेक्स्ट एंड नेक्स्ट करके आपका इंस्टॉल हो जाएगा। सो लेट्स स्टार्ट करते हैं अब हम इस चीज़ के लिए। तो हमने जैसे कि बताया कि दोस्तों, जैसे कि मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि मैंने अभी यहाँ पर एक नई ड्राइव जोड़ दी है। एक सेकंड को दिखाता हूँ इसके माई कंप्यूटर वाले पेज पे। यस, ये रहा, ये देखिए ई ड्राइव। इसे कैसे जोड़ा जाता है मैं आपको एक अलग वीडियो में बताऊंगा, लेकिन अभी आप देखिए मेरे पास एक ई ड्राइव आ गई है। ई ड्राइव पे मुझे ये सारे File Server बनाने में रूट फोल्डर पे नहीं बना रहा हूँ, तो मैंने एक अलग से ऐड करी थी ये आपके वर्चुअल सर्वर पे। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं। सर्वर मैनेजर पे आ जाइए, ये जस्ट अ मिनट। सर्वर मैनेजर पे शेयर्स, शेयर पे यहाँ पे टास्क की ऑप्शन आएगी, ये रहा टास्क, न्यू शेयर। यहाँ पे हमें क्विक शेयर करना है, नेक्स्ट कीजिए फॉर आस जनरल शेयरिंग।
नेक्स्ट, यहाँ पे हमें कस्टम पाथ लगाना है क्योंकि अभी हमें अलग-अलग फोल्डर बनाने हैं, पूरे ई ड्राइव को नहीं बनाना, नहीं तो ई ड्राइव तो हम इसको सेलेक्ट कर देते हैं वॉल्यूम, लेकिन हमें फोल्डर वाइज देना है एक्सेस, तो इसको सेलेक्ट करेंगे कस्टम पाथ को। ई ड्राइव पे गए, ई ड्राइव पे सबसे पहले हम एक काम करते हैं, पहले तो हम तीनों, अ, यूजर्स के, अ, यहाँ पे फोल्डर्स क्रिएट कर लेते हैं, अजय, वरुण और थर्ड फोल्डर हो गया मोहित का। हमने एक कहा था हमें एक कॉमन फोल्डर भी करना है, या कॉमन फोल्डर लगा लो, या हम इसको एक डिपार्टमेंटल फोल्डर वाइज भी कर सकते हैं, सेल्स और ये सब। तो हम एक एग्जांपल के लिए दे रहे हैं। तो सबसे पहले हम अजय के फोल्डर पे जाते हैं, सेलेक्ट फोल्डर करते हैं, नेक्स्ट किया, यहाँ पे अजय का रिमोट पाथ हो गया, हम इसे मैप ड्राइव भी करा सकते हैं अजय का पर्सनल फोल्डर में, और ये हमारा हो गया नेक्स्ट। यहाँ पे अनेबल एक्सेस एडमिनिस्ट्रेशन को सिलेक्ट करना है और वही फोल्डर शो करेंगे जो जिस पे यूजर को एक्सेस होंगे। नेक्स्ट, यहाँ पे कस्टमाइज परमिशन करनी बहुत जरूरी है, यही एक मेन चीज है। डिसेबल इनहेरिटेंस करना है क्योंकि हमें ऊपर से परमिशन नहीं चाहिए, हमें इसके नए परमिशन क्रिएट करने हैं। तो इसको रिमूव किया यूजर्स को। यहाँ पे हम अजय को ऐड करा देते हैं क्योंकि अजय का फोल्डर है, पर्सनल फोल्डर को अजय के अलावा कोई एक्सेस ना कर सके, आईटी के अलावा। ओके, अजय को मॉडिफाई कर दो या फुल कंट्रोल, या अजय को मॉडिफाई करके देते हैं क्योंकि आई थिंक उनको पूरा एक्सेस नहीं होना चाहिए, बट हम एज पर सिनेरियो ओके। और इसके बाद हम एक और ऐड कर देते हैं मोहित को, क्योंकि मोहित नहीं, मोहित को नहीं, मोहित को कर देते हैं चलो, क्योंकि एज IT support है। वैसे तो बाय डिफॉल्ट इसकी कोई जरूरत नहीं है क्योंकि एडमिन ग्रुप में था, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रुप में ऑलरेडी मोहित है। सो फिर भी हम एक कर देते हैं, हम दो यूजर्स को देना चाहते हैं तो एक एग्जाम्पल भी सेट हो जाएगा इसी हिसाब से। ओके, नेक्स्ट क्रिएट। सो यहाँ पे एक्सेस क्रिएट हो रहा है, हो गया completed. Okay, now new share again, quick custom path, okay, E drive, Varun, select folder, next, same, next, ऊपर वाला ऑप्शन ये enable access, customize permission, inheritance, ऊपर ये remove, select principal, okay, and add Mohit Apply, okay, next, create, close, new share, again new share, quick, add only Mohit here, next, create. तो और रह गया हमारा अब कॉमन फोल्डर जिसपे हमें सबको एक्सेस चाहिए। तो यहाँ पे हम एक काम कर सकते हैं, path E drive common select folder, next, next. दोस्तों हम इन फोल्डर्स को बाय स्क्रिप्ट के थ्रू भी ऐड कर सकते हैं, बाकी यूजर प्रोफाइल में जैसे यूजर लॉगिन हो ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाए, और मैनुअली भी कर सकते हैं। बट दोस्तों अभी मेरे पास स्क्रिप्ट नहीं है तो कॉमन में हम एक काम कर देते हैं, डोमेन यूजर्स क्रिएट कर देते हैं इसके ऊपर, सीधा डोमेन यूजर को मिल जाएगा। और मोहित इसमें ही है और एडमिनिस्ट्रेटर में तो ऑलरेडी है। एडमिनिस्ट्रेटर मोहित को और करते, आईटी ग्रुप को और कर देते हैं ऐड। एक बार हम ग्रुप को, आईटी ग्रुप को भी करके देख लेते हैं। IT group full access, okay, apply, okay, next. तो हमारा ग्रुप की भी टेस्टिंग हो जाएगी। सो, अभी हमारे ये फोल्डर्स क्रिएट हो गए हैं, तीन चार फोल्डर जो हमने बनाए थे। और अब हम इसको जाते हैं क्लाइंट पे लॉगिन करते हैं। सबसे पहले हम अजय से लॉगिन करते हैं। Let's log in with Ajay.
Let me pause this thing, okay, इसमें समय ले रहा है थोड़ा सा। वेलकम बैक, अजय से लॉगिन हो गया है। अभी हम ये देखते हैं यहाँ पर अभी हमें कॉमन फोल्डर का था और एक उनका अजय का खुद का फोल्डर। तो अभी हम ड्राइव बनाते हैं, मैप ड्राइव कर देते हैं दोनों को। जेड ड्राइव फोर हम रख लेते हैं कॉमन के लिए, सर्वर और नाम आया था Ajay, for personal drive sorry, ये हमारी पर्सनल ड्राइव आ गई है अजय की। और एक था हमारा कॉमन, कॉमन का रख देते हैं वाई ड्राइव, यस वाई अपने आप ही आ गया। सर्वर बैकस्लैश कॉमन फिनिश। हम कॉमन ड्राइव क्यों बनाते हैं? क्योंकि हमारा कोई जो डिपार्टमेंट है, कभी हमारे पास ये सिनेरियो होता है कि सेल्स का एक्सेस फाइनेंस को नहीं देने, फाइनेंस के सेल्स को नहीं देने, तो लोग अपने अपने डिपार्टमेंट वाइज एक्सेस दे सकते हैं और कॉमन फोल्डर में सब एक दूसरे से फाइल भी शेयर कर सकते हैं। सपोज अजय ने यहाँ पे एक फाइल क्रिएट करी, यहाँ पे टेस्ट कर देते हैं, ठीक है, करके रख दी। और यहाँ पे हम एक करते हैं, सॉरी अजय का आ गया, और एक कॉमन पे एक फोल्डर फाइल शेयर करते हैं अजय नाम से, ताकि हम रिकॉग्नाइज कर सकें किस फोल्डर से बनाई है। ये हमारा एक्सेस हो गया। अब हम एक काम करते हैं, अजय का हो गया, अब हम देखते हैं इससे अपना वरुण से। Let me log in with Varun first. तो मैं शायद हो ही गया, तो मैंने तो वीडियो को नहीं तो रेजोल्यूशन नहीं ली इसने, कोई बात नहीं, हमें तो उसके लिए करना है, डेमो के लिए। So let's pause this video. Welcome back. हम ये देखिए यहाँ पे हमारा वरुण से एक्सेस हो गया है। यहाँ पे अभी हमें एक मैप ड्राइव यहाँ भी बना देते हैं, Z drive server Varun, Z drive उनकी पर्सनल ड्राइव है। सो अभी यहाँ पे रिफ्रेश हो जाएगा। अनदर वाई ड्राइव, अनदर है वाई ड्राइव, Server slash C O W M O N common, Z drive आ गई। Sorry, battery is getting running low, let me pause this video. Welcome back. तो अभी हमारा ये जेड ड्राइव वरुण की हो गई है, तो हम यहाँ पे एक फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं, फाइल क्रिएट। यहाँ पे वो कोई भी फाइल क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे मिनिमाइज करने के बाद ये कॉमन आ गया, कॉमन के बाद वाई किया, वाई ड्राइव में ऑलरेडी एक अजय की फाइल आ रही थी। अब हम यहाँ पे आपको एक और फाइल कर देते हैं, वरुण। सो वरुण ने वरुण के नाम से हो गई। अब हम तीसरा यूजर रह गया हमारा मोहित, मोहित से लॉगिन कराना है, जिसके पास स्विच यूजर साइन आउट कर देते हैं। अब हमें मोहित पे ये दो तीन एक्सेस चेक कर रहे हैं, एक तो कॉमन फोल्डर का, एक इनकी पर्सनल ड्राइव का, दूसरा अजय और वरुण का भी एक्सेस है कि नहीं है। Let me pause this video, भी लॉगिन हो रहा है, हो ही गया। चलो तो यहाँ पे कंप्यूटर पे जाते हैं, मैप में जाते हैं, मैप ड्राइव, ये मोहित से हो गया। अब हम दूसरी वाई ड्राइव बना लेते हैं, जेड ड्राइव हो गई। कोई एक फाइल का भी एक्सेस देके देख लेते हैं, इनका भी ऐसे हो जाएगा। और तो कॉमन का भी फोल्डर हो गया, यहाँ मोहित के नाम से भी फाइल क्रिएट कर देते हैं ताकि हमें रियलाइज हो कि एक्सेस आ गए हैं इनको। और अभी हमारे पास तीसरा रह गया था कि हमें बाकियों के एक्सेस हो, हो रहे हैं नहीं हो रहे इनका फोल्डर। मोहित को, अजय, देखो अजय भी, भी हो रहा है और मोहित अजय पे भी फोल्डर क्रिएट कर सकता है, ठीक है। तीसरा रह गया वरुण का, वरुण की भी ड्राइव एक्सेस हो रही है। तो देखा दोस्तों कितनी आसानी से हमने यहाँ पे एक File Server पे गए और हमने फाइल फोल्डर शेयर किए और यूजर को दे दिए। तो दोस्तों कभी भी फाइल शेयर पे एक्सेस देने से पहले उसकी प्लानिंग करनी बहुत जरूरी है। एक अच्छी प्लानिंग सर्वर पे कैसे फाइल शेयर कर रहे हैं, कैसे हमने बनाना है, ये पहले ही कर लेनी चाहिए। और एक बार ये हमारी प्लानिंग तैयार हो गई तो कोई भी फोल्डर हो, कितनी भी क्रिटिकल एक्सेस का इशू हो कि इधर से उधर देना है, किसी एक ग्रुप में भी किसी कॉमन व्यक्ति को देना है, किसी को रिस्ट्रिक्ट करना है, डिलीट के एक्सेस देना है, तो लॉट्स ऑफ एक्सेसेस हैं। तो एक बार प्लानिंग करनी जरूरी है। प्लानिंग एक बार हो गई तो ये तो फिर नॉर्मल है, बहुत ही बच्चों का खेल है ये सब एक्सेस करना। सो, दोस्तों मेरे को उम्मीद है आपको मेरी ये how to create a file server और उसे how to map with users their drive, sharing drive को ये आपको वीडियो समझ में आया होगा। I hope you like my video और this series. If you like my this video तो आप मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिए। Thank you very much for watching this video. Thank you.